Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube चैनल LWD जॉब में DPS सिक्षक भरती का नया advertisement जारी किया गया है Teachers और non-academic staff की vacancy निकाली गई है सबसे बड़ी बात जो है यहाँ पर apply करने के लिए कोई भी fees आपकी नहीं लगने वाली है fresher भी जो है apply कर सकते हैं और notification में CTAT या TAT जो है वो बिल्कुल नहीं मांगा गया है ठीक है तो जिनका clear नहीं है CTAT या कोई भी TAT exam किसी भी राज्य का तो बिल्कुल यहाँ पर apply कर पाएंगे salary की अगर हम बात करें तो 28,000 से लेकर 70,000 तक salary DPS में मिलती है जैसे कि अगर हम PRT की बात करते हैं तो 30,000 तक PRT के teachers को दी जाती है salary और PZT के teachers को 48,000 से लेकर 50,000 तक मिलती है और जिनके पास ज़्यादा experience होता है ज़्यादा सालों का या higher qualification होती है तो उसके according उनकी salary और भी अधिक होती है KVS से अधिक salary जो है DPS में मिलती है तो चलिए देख लेते हैं विग्यापन कहां से जारी हुआ है कौन-कौन से subject की vacancy निकाली गई है यदि आप apply करना चाते हैं तो अंते तक वीडियो के बने रहे तो सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को बता देती हूँ देली में ही रहेगी ऐसा नहीं है तो देली पबलिक स्कूल भोपाल से ये vacancy निकाली गई है अब देख लेते हैं कौन-कौन से पोस्ट में किस subject की vacancy है तो प्रेप के लिए pre-primary co-teachers की vacancy है प्राइमरी के लिए maths, evs, english, computer science, hindi, guzrati and sanskrit की vacancy है TZT में maths, science, english, german, sst में especially political science and history की vacancy है post graduate teachers के लिए english accountancy, business studies and psychology की vacancy है others में counselor, sports coach की vacancy है non-academic staff की अगर हम बात करें तो data entry operator की है admin, HR executive की, transport supervisor की and front office की ठीक है, electrician की भी vacancy है यहाँ पर qualification क्या मांगी जाती है तो देखिए experience यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं लिखा गया है नहीं कोई CTAT या TAT मांगा गया है तो यहाँ पर प्रैप के लिए pre primary के लिए अगर आपने entity course किया है ECC course किया है तो बिल्कुल आप यहाँ पर apply कर पाएंगे PRT के लिए primary level का जो diploma degree होता है वो आपका यहाँ पर चाहिए trained graduate teachers के लिए B.Ed. वाले बिल्कुल आवेदन कर पाएंगे apply कर पाएंगे post graduate teachers के लिए जो है यहाँ पर आपका English accountancy business studies psychology in subject में आपका होना चाहिए post graduation इसके बाद जो है counselor के लिए आपके पास diploma मांगा जाता है graduation के साथ में counseling में sports coach के लिए जो है B.Ed. वागर आपका मांगा जाता है non academic staff के लिए जो है थोड़ी higher qualification रहती है तो अगर आप data entry operator के लिए करना चाहते हैं apply करना चाहते हैं तो यहाँ पर toilet के साथ में अगर आपके पास कोई computer का degree, diploma है तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं इसके लाभा HR executive के लिए जो है और admin के लिए जो है थोड़ी सी higher qualification मांगी जाती है अब जो है apply कैसे करना है तो simple है interested candidate must email resume अपना जो latest resume है उसे आप लोगों को email कर देना है यह email address है career.dpsbopal at the rate calorex.org ठीक है यह है तो डैली public school भोपाल भोपाल railway crossing एहमदाबाद यह pin code है school की main website का link मैं आप लोगों को share कर दूँगी यहाँ पर vacancy section उपर दिया हुआ है बट यहाँ पर आप लोगों को advertisement नहीं मिलेगा यह जो advertisement मैंने आप लोगों को दिखाया newspaper में publish इनके द्वारा किया गया है यह school की building है आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ पर apply करना चाते हैं और भी चीज़ें अगर आप जानना चाते हैं तो school की main website पर आकर बाकी चीज़ें आप देख सकते हैं तो यह जो है email address है इस पर जो है आप लोग apply कर सकते हैं ठीक है तो चलिए मिलेंगे next video में Thank you